तो चलिए आज पृथक्करण की विभिन्न विधियों के बारे में जानते हैं। जैसे कि आपको पता है कि हमारे पास जो विषमांगी मिश्रण है, जैसे हमने चूने का चौक पाउडर घोला था या मिट्टी घोली थी पानी में, ये जो विषमांगी मिश्रण निलंबित होने वाले थे, तो जो निलंबन बन रहे हैं, इन्हें हम सिंपली छानन विधि द्वारा अलग कर सकते हैं फिल्टर पेपर का यूज़ करके। लेकिन जो हमारे पास कोलाइड हैं, जैसे स्याही को हमने पानी में घोला या दूध है पानी में घोला है, तो इन कोलाइड को अलग करने के लिए हमारे पास अलग-अलग विधियाँ होती हैं। सभी को हम छानन विधि द्वारा अलग नहीं कर सकते। इसके अलावा हम हाथ से चुनकर अलग कर सकते हैं, जैसे आपके पत्थर दाल में आ जाते हैं तो घर में हाथ से छान कर उनको अलग किया जाता है। अब कोलाइड को किस प्रकार हम अलग कर सकते हैं, एक हमने जब बात की थी कि दूध में से मक्खन, वसा के जो विभिन्न प्रकार हैं दूध में, उन्हें अलग करने के लिए हम अपकेंद्रीकरण विधि द्वारा अलग करते हैं। इनके अलावा जो जो विधियां हम जानते हैं उनको, उनका अध्ययन करने का हम प्रयास करेंगे। सबसे पहले आपके पास दी हुई है रंग वाले घटक को नीले अथवा काले रंग की स्याही से कैसे पृथक करें। तो इस अनुभाग में हम पढ़ेंगे कि ये जो रंग वाले घटक हैं जो हमारी स्याही के अंदर हैं, नीली स्याही ले लो या लाल स्याही ले लो, उस स्याही में क्या होता है, स्याही में होता है हमारे पास पानी और उसमें डाली होती है डाई। डाई अगर नीली स्याही है तो डाई नीले रंग की होगी, अगर काली स्याही है तो डाई काले रंग की होगी। ये डाई जो है, ये जो घटक हैं रंग वाले जो पानी में घोले गए हैं, इसे स्याही में से अलग करना है तो क्या करेंगे आप, इसके लिए आपने वाष्पीकरण प्रक्रिया पढ़ी होगी। वाष्पीकरण का आप सबको पता है। वाष्पीकरण का अर्थ है कि किसी पदार्थ को, जैसे जल को, बिना उसके क्वथनांक तक पहुंचाए, क्वथनांक तक पहुंचे बिना हम जब जल को वाष्प में परिवर्तित कर देते हैं, द्रव को गैस अवस्था में बिना क्वथनांक तक पहुंचाए, क्वथनांक तक पहुंचने से पहले ही हम जल को वाष्प में बदल देते हैं, इस प्रक्रिया को वाष्पीकरण कहते हैं। जनरली हमें क्या पता है कि ठोस को गलनांक तक पहुंचाएंगे तो वो द्रव में बदल जाएगा, और जब हम उसका और तापमान बढ़ाएंगे, उसको क्वथनांक तक पहुंचा देंगे तो वो गैस में बदल जाएगा। लेकिन जल को जब बिना क्वथनांक तक पहुंचाए, क्वथनांक से पहले ही बस वाष्प में परिवर्तित कर दिया जाए तो उसे वाष्पीकरण कहा जाता है। ठीक है।
तो देखिए किस प्रकार हम डाई को स्याही में से अलग करेंगे। कोई स्याही ले ली हमने, मान लो नीले रंग की स्याही ले ली है। इसके लिए हमें चाहिए एक बीकर, एक बीकर लेना है हमने, ठीक है। उस बीकर में हमने डालना है पानी, पानी डालना है। देखिए यहाँ पर जो नीले रंग की स्याही है मेरे पास, स्याही, इसको मैं डायरेक्ट गर्म नहीं करूँगा, क्योंकि डायरेक्ट गर्म करूँगा तो ये जल जाएगी, ठीक है। तो मुझे क्या करना है, इसको एक वॉच ग्लास में लेना है। कांच की एक होती है छोटी सी, दिखाई थी मैंने आपको लेबोरेटरी में भी। इसमें नीले रंग की स्याही डाल दी या काले की डाल दो। इसको डायरेक्ट गर्म नहीं करना है, मैंने इसको रखा है बीकर को ट्राइपॉड स्टैंड के ऊपर और इसके नीचे मैंने बर्नर से आग जलाई है। इसको गर्म करना है। इस वॉच ग्लास को अब मैं इसके ऊपर रखूँगा और इसमें है स्याही। जब यह पानी गर्म होगा तो ये वॉच ग्लास को, इसके वाष्प जब निकलेंगे तो ये वॉच ग्लास को गर्म करेंगे और इस स्याही में से भी आपको पानी वाष्पीकृत होता दिखेगा। तो ये पानी जब पूरी तरह वाष्पीकृत हो जाएगा तो थोड़ी देर बाद आप देखेंगे कि अब वाष्पीकरण बंद हो गया है। तो इस वॉच ग्लास में आपको नीला रंग ठोस पदार्थ में दिखेगा आपको। तो इस वॉच ग्लास में अब ये नीला नीला रंग जो है वो ठोस दिखेगा, जो कि डाई थी जिसे पानी में घोला गया था। तो इस तरह से पानी को वाष्पीकृत करके हमने स्याही में से डाई को अलग कर लिया है। इस प्रक्रिया को करके देखें। इस प्रयोग को करने के लिए आपको इस प्रकार आपकी बुक में पिक्चर दिखाई गई है। हमने बीकर लिया है जिसमें जल डाला है और ऊपर वॉच ग्लास है जिसमें स्याही डाली है। इसको गर्म किया जा रहा है और वाष्प जो है वो धीरे-धीरे स्याही में से निकल रहे हैं और स्याही में जो डाई है वो वॉच ग्लास पर रह जाएगी, पानी वाष्पीकृत हो जाएगा। प्रयोग को करने के लिए हम बर्नर जलाएंगे, उसके ऊपर हम बीकर रखेंगे, बीकर के ऊपर वॉच ग्लास रखकर उसमें स्याही डालेंगे। तो देखिए पानी उबल रहा है तो वॉच ग्लास गर्म हो रही है, तो इसमें से फिर पानी धीरे-धीरे वाष्पीकृत हो रहा है। जब पूरा पानी वाष्पीकृत हो जाएगा तो वाष्पीकरण रुक जाएगा और आप देखेंगे इस वॉच ग्लास के ऊपर देखिए अब ये ठोस रंग की स्याही हमें मिल रही है। तो इस प्रकार से हम स्याही में से डाई को अलग कर लेंगे। ये हमारे पास डाई है। तो देखिए इस क्रियाकलाप में हमने समझ लिया कि इस तरह के जो कोलाइड हैं उन्हें हम किस प्रकार अलग कर सकते हैं। तो इसके लिए हमने वाष्पीकरण प्रक्रिया का प्रयोग किया है।
तो यहाँ पर स्याही में हमने विलायक को अलग कर लिया है और विलेय को प्राप्त कर लिया है। तो विलायक जो कि जल था उसका वाष्पीकरण हो जाता है और विलेय पदार्थ हमें ठोस अवस्था में प्राप्त हो जाता है। लेकिन हर प्रकार के कोलाइड को हम इस तरह से अलग नहीं कर सकते। जैसे दूध में आपको पता है मक्खन है, तो मक्खन को आप इस प्रकार वाष्पीकरण से अलग नहीं कर सकते, उसके लिए अलग विधि है, उसका अध्ययन करते हैं। दूध से क्रीम को कैसे पृथक कर रहे हैं, हमारा अगला पृथक्करण का प्रकार है जिसे हम अभी अध्ययन करेंगे।